हाय गाइस, क्या हाल है गाइस। इस वीडियो में मैं आप लोगों को HTML स्टार्ट से लेके एंड तक सिखाऊंगा। गाइस अगर आप HTML सीखना चाहते हैं तो इस एक वीडियो से आप HTML पूरा सीख जाएंगे। लेकिन ये वीडियो खासकर उन लोगों के लिए है जो कि कहीं वेब डेवलपमेंट प्रोजेक्ट कर रहे हैं या कुछ और कर रहे हैं या कहीं पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन HTML की ज़रूरत है इमीडिएटली, लेकिन HTML नहीं जानते, तो वेलकम, ये वीडियो आपके लिए ही है। तो चलिए और देरी ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हालांकि दोस्तों HTML का पूरा नाम हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज है, लेकिन ये कोई लैंग्वेज नहीं है। HTML क्या है मैं आप लोगों को एक बेसिक आइडिया देता हूँ। दोस्तों हम जब भी कोई वेब ब्राउज़र पे जाते हैं, हमारे सामने जो कुछ भी आता है, हम जो कुछ भी देखते हैं वो असल में एक HTML page होता है। उसका बैकग्राउंड में HTML का कोड लिखा होता है। सिर्फ HTML नहीं होता है, और भी बहुत सारे होते हैं HTML के साथ, जैसे CSS लगा होता है, जावास्क्रिप्ट लगा हुआ होता है, और भी बहुत सारे चीज़ें आप ऐड कर सकते हैं। लेकिन जो सामने हम पेज देखते हैं, जो कुछ भी हम सामने देख पाते हैं, वो HTML page है एक। जैसे आप आप लोगों के स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैंने आप गूगल पे PHP लिख के सर्च किया है और ये जो गूगल का जो पेज आया है हमारे सामने जो दिख रहा है, इसके पीछे एक HTML code लिखा हुआ है। दोस्तों अब आते हैं व्हाट इज HTML। मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूँ कि इसका फुल फॉर्म है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, जो यूज होता है वेब पेज और वेब एप्लीकेशन बनाने के लिए। मतलब ये एक वेब पेज का स्ट्रक्चर बनाने के लिए यूज होता है और जिस प्रोसेस को यूज किया जाता है वह है मार्कअप। HTML जो होता है वो एलिमेंट्स से होता है और ये एलिमेंट्स एक HTML page में ब्लॉक्स बिल्ड करता है और ये जो एलिमेंट्स होता है वो टैग्स के अंदर रहता है। अब ये HTML tags और एलिमेंट्स क्या होता है इस पे मैं बाद में आता हूँ। So now let me to show you the structure of an HTML। जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर HTML का एक स्ट्रक्चर देख सकते हैं, इसको HTML बॉयलर प्लेट भी कहा जाता है। और HTML का जो स्ट्रक्चर होता है वो HTML tag से स्टार्ट होता है, जो ब्राउजर को कहता है कि हाँ ये एक HTML page है। इसके बाद आता है Head Tag, जो कंटेन करता है mostly meta information of the document. It also contains a link to style sheet और जावास्क्रिप्ट भी, अगर आप वेब पेजेस में इसका इस्तेमाल करते हैं तो। और Head Tag के अंदर टाइटल भी रहता है जो स्पेसिफाई करता है डॉक्यूमेंट का टाइटल, और जब आप ब्राउजर ओपन करोगे तो वहां आपको टैब में ये टाइटल दिखेगा। इसके बाद आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट बॉडी टैग। इसके अंदर जो लिखा जाएगा, जो लिखा होता है, जिसका डिजाइन किया जाता है, वो व्यूअर्स को यानी हमें विजिबल होता है। मोस्टली बॉडी के अंदर आपको जो कोड है वो लिखना है जो आप दिखाना चाहते हैं व्यूअर्स को।
दोस्तों HTML में हमेशा याद रखें कि टैग अगर ओपन करते हैं तो आपको क्लोज भी करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर कुछ टैग होता है, मैं एक एक करके आऊँगा बाद में। यहाँ पर Head Tag है, टाइटल भी टैग है और HTML तो मोस्ट इंपॉर्टेंट टैग है ही। टैग के साथ साथ यहाँ पर एट्रीब्यूट्स भी होता है। टैग और एट्रीब्यूट्स में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता, सिर्फ टैग स्टार्ट होता है और इसका क्लोजिंग टैग भी होता है, जैसे स्लैश देकर इसको ख़त्म करना पड़ता है और Attribute को नहीं ख़त्म करना पड़ता है। और यहाँ पर कुछ एट्रीब्यूट्स का एग्जांपल है, जैसे एच आर ई एफ है Hyperlink के लिए, एस आर सी है Image Tag के लिए। दोस्तों मैंने HTML Element की भी बात की थी, यहाँ पे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि यहाँ पे एक Paragraph Tag लगा हुआ है और उसके अंदर एक कंटेंट है, दिस इज पैराग्राफ लिखा हुआ है। तो जो HTML Element होता है वो इन सारे चीज़ों को लेकर होता है, वो एक टैग और उसका कंटेंट जो होता है उसको लेकर एक HTML Element होता है। दोस्तों आप लोगों में से बहुत सारे लोगों को ये बेसिक चीज़ें पता होगा, फिर भी मैं आप लोगों को एक रिवाइंड कर देना चाहता हूँ या जो लोग नहीं जानते उनको मैं बता देना चाहता हूँ ताकि आगे चल के कोई भी प्रॉब्लम ना आए। तो आप सारे इंतज़ार को ख़त्म करते हैं और चलते हैं मेरे लैपटॉप की ओर और, और वहाँ पे हम देखेंगे, सारे चीज़ प्रैक्टिकली करेंगे, एक एक चीज़ को मैं आप लोगों को बताऊँगा। तो देर किस बात की, चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों HTML को लिखने के लिए आपको किसी भी एक्सटर्नल सॉफ्टवेयर की ज़रूरत नहीं है, आप इसको किसी भी जगह पर लिख सकते हो, लाइक नोटपैड पर भी लिख सकते हो। मैं यहाँ पर सिंपल एक एग्जांपल लेकर दिखाता हूँ आप लोगों को एक चीज़। तो मैंने यहाँ नोटपैड ओपन कर लिया है और एक HTML page बनाने के लिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है पहले HTML tag को लगाना होता है। तो मैंने यहाँ पहले HTML tag को लगाया और इसको ख़त्म भी करना पड़ता है। ख़त्म करने के लिए ब्रेसेस के अंदर आपको स्लैश देना पड़ेगा और उसके बाद जो टैग आपने स्टार्ट किया है उसको लिखना पड़ेगा, तो स्लैश HTML। इसके बाद मैं टाइटल वाइटल पे बाद में आऊँगा, अभी मैं ये सब नहीं दिखाऊंगा। और इसके अंदर मैं लिखूंगा डायरेक्ट बॉडी और बॉडी को ख़त्म भी करूंगा और इसके अंदर मैं लिखूंगा like hi I am Saurabh और इसको सेव करूंगा एक फोल्डर पे। आप कहीं पर भी सेव कर सकते हो, मैं बस यहाँ पर एक फोल्डर के अंदर सेव कर लेता हूँ और इसका नाम मैं दूंगा कुछ भी लाइक एबीसी। और सेव करते वक्त ये ध्यान रखें कि जो हमारा HTML file होगा वो डॉट HTML होगा। मतलब आपका जब सेव करना है कोई भी HTML file, उसको पहले नाम देना है और उसके बाद डॉट HTML लिख के सेव करना है। तो यहाँ पर A B C dot H T M L लिख के मैं यहाँ पर सेव करता हूँ। इसके बाद अगर मैं यहाँ पर फोल्डर पे गया तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये A B C dot H T M L नाम का फाइल क्रिएट हो गया। अगर मैं इसको ओपन करूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हाय I am Saurabh जो मैंने बॉडी के अंदर लिखा था वो यहाँ पर आ गया। तो मेरे कहने का जो मेन मतलब था वो था कि आप नोटपैड या कहीं पर भी HTML को लिख के उसको रन कर सकते हैं ब्राउज़र पे, और like Atom, Notepad plus plus, Sublime Text, कहीं पर भी आप ये लिख सकते हैं। लेकिन मैं आपको जो सजेस्ट करूंगा वो है कि VS Code इंस्टॉल कर ले। VS Code यानी विजुअल स्टूडियो कोड जो कि माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से है और बिल्कुल फ्री है। VS Code जो है वो एक सोर्स कोड एडिटर है, आप यहाँ पर कोई भी लैंग्वेज कुछ भी लिख सकते हैं। मैं यहाँ पर आप लोगों को VS Code इसलिए रिक्वायरमेंट कर रहा हूँ क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है और यहाँ पर लिखने का बहुत सारे फ़ायदा है।
आपको यहाँ पर लिखने के साथ साथ आपको पता चल जाएगा कि कौन सी चीज़ क्या काम कर रही है। विजुअल स्टूडियो कोड एक सोर्स कोड एडिटर है जो हमारा प्रोग्रामिंग को और भी आसान बना देता है, जैसे कि कुछ शॉर्टकट्स, सिंटैक्स हाईलाइटिंग ऐसा देता है। तो आपको सीधा गूगल में इसको सर्च करना है और इसका जो ऑफिशियल साइट है विजुअल स्टूडियो डॉट कॉम, उस पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। और जैसे ही आप यहाँ पर डाउनलोड पे क्लिक करेंगे आपका डाउनलोड ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगा। मेरा पहले से डाउनलोड है तो मैं आपको सीधा VS Code में ले चलता हूँ। उससे भी पहले मैं अपने डेस्कटॉप पे एक फोल्डर बनाऊंगा HTML के लिए और यहाँ पर मैं इसको नाम दूंगा लाइक HTML tutorial और इसके बाद इस फोल्डर को ओपन करूंगा और नेक्स्ट राइट क्लिक करूंगा और ओपन विथ कोड पे एंटर करूंगा। जैसे ही आप एंटर करोगे तो वहाँ पे आपका VS Code open हो जाएगा और यहाँ पे राइट साइड पे आप देख सकते हैं कि उस फोल्डर का नाम HTML tutorial जो हमने क्रिएट किया था उसको, और यहाँ पर न्यू फाइल पे क्लिक करूँगा और एक नाम दूंगा like demo dot H T M L. और इसके बाद जैसे ही इस फाइल पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लेफ्ट साइड पे हमारा एडिटर ओपन हो जाएगा और यहाँ पे हम लिखेंगे डॉक टाइप HTML। मैं एक एक करके आपको सब एक्सप्लेन करूँगा, उससे पहले मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ। इसके बाद हमारा HTML page जैसे स्टार्ट होगा इसके लिए HTML tag लगाऊंगा और इसके बाद आएगा हमारा Head Tag, तो हेड लिखूंगा यहाँ पर। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि एक हमारा जो फ़ायदा हो रहा है VS Code पे लिखने का वो है कि हम Head Tag ओपन कर रहे हैं तो ऑटोमेटिकली ये क्लोज होता जा रहा है। और भी बहुत सारे फ़ायदा होता है, तो ये फ़ायदा होता है हमारा VS Code में काम करने का। तो यहाँ पर हेड के अंदर टाइटल टैग लगाऊंगा एक, और टाइटल के अंदर मैं लिखूंगा HTML tutorial, आप कुछ भी लिख सकते हैं। और Head Tag के बाद हम यहाँ पे जो हमारा मेन है वो बॉडी टैग लगाएंगे। तो बॉडी टैग जैसे मैंने लिखा तो ये ऑटोमेटिक टैग बॉडी का है वो हो गया।
तो क्लोजिंग।
और यहाँ पर आप लोग सोच रहे होंगे कि यहाँ पर मैंने जो डॉक टाइप लगाया है वो क्या है। Doctype Declaration जो है वो डॉक्यूमेंट का टाइप बताता है और ब्राउज़र को हेल्प करता है वेब पेज ठीक से डिस्प्ले करने के लिए। और हम इसको HTML page पे सिर्फ एक बार ही लिख सकते हैं और कहाँ पे लिखेंगे हम, एकदम टॉप पे, सारे जो HTML tag होगा उसके एकदम टॉप पे हम इसको लिखेंगे। तो बेसिकली जो आप आपके स्क्रीन पर है यही जो है एक HTML का स्ट्रक्चर है। सो HTML coding में आगे बढ़ने से पहले मैं एक और चीज़ जो आप लोगों को बताना चाहूँगा वो है कि एक वेब पेज फंडामेंटली तीन कॉन्स्टिट्यूएंट्स को लेकर बना होता है। पहला है HTML, दूसरा है CSS और कैस्केडिंग स्टाइल शीट्स, और तीसरा है JavaScript। जहां पर HTML जो है सिर्फ एक स्ट्रक्चर देता है एक वेब पेज को और CSS जो होता है वो फुल्ली रिस्पॉन्सिबल होता है कितना ज़्यादा सुंदर आपका वेब पेज होगा, और जावास्क्रिप्ट जो है वो डायनामिकली काम करता है। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसे ही एक ही वीडियो में CSS का ट्यूटोरियल और जावास्क्रिप्ट का अलग एक ट्यूटोरियल बनाऊं तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। अगर उतनी ही रिक्वेस्ट आई तो मैं आपकी विशेष ज़रूर पूरी करूंगा। तो now let's move on the HTML code. दोस्तों अब तक तो आप इतना समझ चुके हैं कि हमें जो कुछ भी लिखना है वो बॉडी के अंदर लिखना है। तो मैं पहले यहाँ पे एक सिंपल सा लाइन लिख के आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं लिखता हूँ कि हाय I am Saurabh, और मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा कि यहाँ पर जो ऑटो सेव ऑप्शन है फाइल पे, आप इसको ऑन कर लीजिए ताकि हमें बार बार सेव ना करना पड़े। तो चलिए इसको सेव कर लेते हैं और आप चलते हैं फोल्डर पर, और आप यहाँ पे demo dot H T M L create हो गया, आप देख सकते हैं। अब इस पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा ब्राउज़र पे ओपन हो गया और यहाँ पे हाय I am Saurabh लिख के आ गया। इसके बाद होता है HTML में हेडिंग टैग। तो हेडिंग टैग के ऐसे लिखते हैं कि H one, H two, H three ऐसे करके एच सिक्स तक सिक्स हेडिंग टैग होता है HTML में। तो मैं पहले यहाँ पे एक हेडिंग टैग लगाता हूँ, लाइक एच वन। अगर आपको हेडिंग टैग लगाना होता है तो एच लिखना होता है और उसके बाद आपको नंबर देना होता है, और इसको मैं कॉपी कर लूँगा और सिक्स टाइम पेस्ट कर दूंगा। इसके बाद मैं एच टू कर दूंगा और आपको राइट साइड पे भी क्लोजिंग टैग पे चेंज करना पड़ेगा, एच थ्री करूँगा और इसके बाद एच फोर को अमिट कर दूंगा और एच फाइव करता हूँ मैं यहाँ पर, और इसके बाद एच सिक्स नहीं दूंगा मैं, एच सेवन दूंगा। आपको दिखाऊंगा एच सेवन दे के क्या होता है और बताऊंगा भी। और आप यहाँ पे ब्राउज़र पे देख सकते हैं कि जो एच वन है वो सबसे बोल्ड और सबसे जो बड़ा लाइन है वो है, और जो एच सेवन है वो सबसे छोटा है। मैं आपको बताऊंगा कि HTML के सिक्स ही हेडिंग टैग होता है, H one to H six. अगर आप एच सिक्स के बाद H seven, H eight, H nine आप ऐसा करोगे तो एच सिक्स का जो साइज होगा वो सेम साइज उसके बाद का भी होगा। और टैग में एच वन, एच टू आप जितना साइज बढ़ाते जाओगे वहाँ पर यहाँ पर साइज उतना ही छोटा होता जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आप ये समझ गए होंगे। इसके बाद HTML में और भी कुछ ज़रूरी टैग होता है, जैसे P tag, P for paragraph. यहाँ पर मैं पैराग्राफ को लिखता हूँ, लाइक यहाँ पर मैं पी टैग लगाता हूँ पहले और इसके बाद मैं कुछ लिखूंगा इसके अंदर, लाइक मैं कुछ भी लिखता हूँ। यहाँ पर मैं लिखूंगा like hi I am Saurabh, I am 23 years old and I am your friend. इसके बाद मैं फुल स्टॉप दूंगा और आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। मैं यहाँ पे नेक्स्ट लाइन पे आऊँगा इंटर मार के और यहाँ पे मैं लिखूंगा I am teaching you HTML in this video. So this is how a small paragraph looks like.
और अब इसको मैं ब्राउज़र पे यहाँ पे आऊँगा और इसको रिफ्रेश करूँगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो पैराग्राफ है वो हमारा एक ही लाइन पे आ गया, लेकिन यहाँ पर मैंने जो नीचे लिखा था इंटर मार्क के वो नेक्स्ट लाइन पे नहीं आया। तो नेक्स्ट लाइन के लिए हमारा एक टैग होता है जो है B R tag, B R for break. तो मैं यहाँ पर फ्रेंड के बाद एक काम करूँगा, यहाँ पर मैं एक बी आर टैग लगाऊंगा, मैं यहाँ पे सिर्फ बी आर लगाऊंगा और यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा लाइन था वो नीचे आ गया। तो ये जो बी आर टैग है आप इसको स्लैश बी आर भी लिख सकते हैं और सिंपली बी आर भी लिख सकते हैं, दोनों का काम एक ही है। मैं यहाँ पर स्लैश बी आर लिख के भी दिखाता हूँ। मैं यहाँ पर अगर स्लैश बी आर लिख के रिफ्रेश करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कोई फर्क नहीं पड़ा, सिंपली जो लाइन है वो नीचे ही है। मैं यहाँ पे सौरभ के बाद एक और बी आर लगा के आपको एक और बार दिखाता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं I am Saurabh के बाद जो पूरा लाइन है वो नीचे आ गया। इसके बाद अगर आप किसी पर्टिकुलर वर्ड और लाइन को बोल्ड करना चाहे तो आपको बी टैग लगाना पड़ेगा, बी फॉर बोल्ड। तो यहाँ पर मैं सौरभ के आगे बी लगाता हूँ और सौरभ के बाद स्लैश बी दे के इस टैग को ख़त्म करता हूँ। और अब इसको ब्राउज़र पे आपको दिखाता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा सौरभ वर्ड था वो बोल्ड हो गया है। इसके बाद ऐसे इटालिक के लिए आई होता है तो मैं लास्ट लाइन को इटालिक कर देना चाहता हूँ, तो इसलिए मैं यहाँ पर आई का इस्तेमाल करूँगा, आई फॉर इटालिक। मैं पहले यहाँ पर आई लगाऊंगा और इस लाइन के बाद स्लैश आई देकर इस टैग को ख़त्म करूँगा। और आप यहाँ पर देख सकते हैं ब्राउज़र पे जो लास्ट लाइन था I am teaching you H T M L in this video, वो जो लाइन था वो इटालिक हो गया है। दोस्तों HTML में अगर आप स्ट्रॉन्ग टैग का यूज करें तो वो भी बोल्ड का काम करता है। मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखाता हूँ, यहाँ पर मैं स्ट्रॉन्ग टैग का यूज करता हूँ। मैं यहाँ पर लिखूंगा स्ट्रॉन्ग और इसके अंदर मैं लिखूंगा like this is also bold. और अब इसको मैं ब्राउज़र पे दिखाता हूँ आप लोगों को। यहाँ पर मैं रिफ्रेश करूंगा और आप यहाँ पर देख सकते हैं दिस इज आल्सो बोल्ड जो है वो बोल्ड हो गया है। इसी तरह आप HTML में किसी भी टेक्स्ट को बड़ा या छोटा कर सकते हैं by using big tag and small tag. मैं यहाँ पर बिग टैग के अंदर लिखूंगा दिस इज बिग और एक और टैग क्रिएट करूंगा स्मॉल टैग और उसके अंदर लिखूंगा दिस इज स्मॉल. और आप यहाँ पे ब्राउज़र पे इसके अंदर डिफरेंस देख सकते हैं, जो मैंने लिखा था दिस इज बिग, बिग के अंदर वो काफ़ी बड़ा है और स्मॉल के अंदर जो मैंने लिखा था दिस इज स्मॉल वो काफ़ी छोटा है। और मैं यहाँ पे काम करता हूँ, यहाँ पे एक बी आर टैग ऐड कर देता हूँ इसके अंदर ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। और अब आप देख सकते हैं दिस इज बिग और दिस इज स्मॉल के अंदर डिफरेंस। अब हम नेक्स्ट आते हैं, हम HTML के स्ट्रक्चर में इमेज कैसे ऐड करेंगे। तो इमेज के ऐड करने के लिए सिंपली आपको Image Tag लगाना पड़ेगा, इमेज, और इसके बाद आपको सोर्स देना पड़ेगा। सो सोर्स के लिए आपको लिखना पड़ेगा S R C. So simply image S R C और आपको इसका सोर्स देना पड़ेगा। तो यहाँ पे सोर्स में मेरा अभी के लिए तो कोई इमेज नहीं है, तो मैं सिंपली एक नाम दे देता हूँ A B C dot P N G. और इसके बाद आपको साइज देना पड़ेगा, तो हाइट और विड्थ देना पड़ेगा। हाइट मैं देता हूँ कुछ भी लाइक, आपको जो भी लिखना है डबल इन्वर्टेड के अंदर लिखना है तो हंड्रेड पिक्सल, और विड्थ भी लिखना पड़ेगा, लाइक मैं यहाँ पे देता हूँ हंड्रेड पिक्सल।
और इसके बाद इसको क्लोज कर देना है। तो आप यहाँ पे ब्राउज़र पे देख सकते हैं नीचे हमारा इमेज जैसा कुछ क्रिएट हो गया है जो कि 100 पिक्सल इंटू 100 पिक्सल का है। अब इसका साइज कमा भी सकते हैं, बढ़ा भी सकते हैं, लेकिन अगर मैं जो हमारा फोल्डर था HTML tutorial उसके अंदर A B C dot P N G नाम का कुछ भी इमेज होता तो हम यहाँ पे देख सकते थे जो हमारा नीचे इमेज का एक स्टिकर क्रिएट हुआ है उसकी जगह हम उस इमेज को देख सकते थे। Next you can put also links into our HTML, मतलब हम Hyperlink भी कर सकते हैं। Hyperlink क्या होता है, अगर आप किसी भी एक लिंक पर क्लिक करते हो तो लिंक जहाँ का है आप सीधा वहाँ पे चले जाओगे। मतलब आप इतना समझ लीजिए कि आप एक पेज से दूसरे पेज में जा सकते हो Hyperlink की मदद से।
इसके अंदर सिंपली आपको लिखना है A H R E F, H R E F stand for hyper text reference, जो आपको लिंक करेगा दूसरे एक वेब पेज से। और इसके अंदर आपको कोई भी एक यू आर एल देना है, आप कहीं से भी पेस्ट भी कर सकते हैं कॉपी करके। और मैं यहाँ पे मैनुअली दे देता हूँ, लाइक गूगल का ही दे देता हूँ। सो एच टी पी एस पहले जो होता है और उसके बाद W W dot Google dot com.
Next आपको इस टैग को क्लोज भी करना पड़ेगा, तो आप ब्रेसेस देंगे तो ऑटोमेटिकली आ जाएगा। और इसके बाद मैं यहाँ पे एक टेक्स्ट दूंगा जिसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो वो इस लिंक में रिडायरेक्ट कर देगा। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा this is link of Google.
इसके बाद मैं यहाँ पे ब्राउज़र पे आपको दिखाता हूँ, तो आप एक बार देख सकते हैं this is link of Google आ गया। और अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो आप देख सकते हैं कि गूगल डॉट कॉम का जो ऑफिशियल साइट है वहाँ पे एंटर हो गया।
इसके बाद मैंने पहले आपको Image Link दिखाया था, और अगर मैं यहाँ चाहूँ कि मैं कोई भी इमेज पे क्लिक करूँ और गूगल पे जाए तो हम यहाँ वो भी कर सकते हैं। इसके लिए हम ऊपर वाला जो लाइन है इसको कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और यहाँ पे कोई भी एक इमेज देना पड़ेगा। सो मैं क्या करूँगा, गूगल से एक इमेज डाउनलोड कर लूँगा, गूगल का इमेज डाउनलोड कर लेता हूँ, गूगल स्टिकर से यहाँ पे लिखूँगा और इसके बाद एक स्टिकर डाउनलोड कर लूँगा यहाँ से। और इसके बाद क्या करूँगा, मैं यहाँ पे जो फोल्डर हमने क्रिएट किया था HTML tutorial उसके अंदर जाऊँगा और उसके अंदर इस इमेज को मैं सेव कर लूँगा। इसका नाम याद रखना download dot P N G लिखा है, यहाँ पे मैं सेव कर लेता हूँ। और फिर से मैं VS Code पे आऊँगा और यहाँ पे जो इमेज सोर्स है इसका नेम मैं चेंज कर दूंगा, जो हमारा नेम था डाउनलोड डॉट पी एन जी यहाँ पे मैं वो दे दूंगा। इसके बाद मैं फिर से अपने ब्राउज़र पे आऊँगा और यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा और अपने पेज पे यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे वो गूगल का जो स्टिकर है वो आ गया। अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो मैं फिर से गूगल डॉट कॉम जो हमारा साइट है ऑफिशियल उसमें मैं आ गया, आप यहाँ पर देख सकते हैं। मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, मैं क्या करूँगा, मेरा जो VS Code में यहाँ पे जो लिखा है this is link of Google, मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे मैं लिखूँगा गूगल डॉट कॉम ताकि हमें समझने में आसानी हो।
ताकि गूगल डॉट कॉम पे अगर कोई क्लिक करे तो गूगल डॉट कॉम पर ही जाए। यहाँ पे मैं गूगल डॉट कॉम लिखूंगा और अपने ब्राउज़र पे आऊँगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं गूगल डॉट कॉम हमारा लिंक क्रिएट हो गया। अगर हम इस लिंक पे क्लिक करें तो हमारा Google dot com official site पे आ गया।
Next you can also add list into your HTML. हमारे HTML में दो तरह की लिस्ट होता है, एक है ऑर्डर लिस्ट, दूसरा है अनऑर्डर लिस्ट। तो पहले ऑर्डर लिस्ट के लिए ओ एल और फिर इसके अंदर लिस्ट आइटम के लिए एल आई टैग का यूज करना है। और यहाँ पे मैं तीन चार क्रिएट कर लेता हूँ। और मैं एक काम करता हूँ, ऊपर एक लाइन ऐड करता हूँ एच वन के अंदर ताकि अच्छा दिखे हमारा। और यहाँ पर मैं लिखता हूँ
Like these are some of my favourite singers. इसके बाद नीचे जो चार लिस्ट आइटम मैंने क्रिएट किया, इसके अंदर मैं चार नाम डालूंगा। पहले मैं डालूंगा श्रेया घोषाल, दूसरे में डालूंगा सोनू निगम, तीसरे में लाइक के के, चौथे में अरिजीत सिंह। तो मैं आप ब्राउज़र पे आपको रन करके दिखाता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मैंने एक दो तीन चार ऑटोमेटिक क्रिएट हो गया और यहाँ पे ऑर्डर लिस्ट में आ गया। जो नेम है वो ऑर्डर में आ गया, वन टू थ्री फोर करके चार नाम आ गए। और आप अनऑर्डर लिस्ट के लिए आपको सिर्फ ऑर्डर लिस्ट के जगह जैसे ओ एल है उसमें अनऑर्डर लिस्ट के लिए यू एल लगाना पड़ता है। तो मैं पहले इसी टेक्स्ट को एक कॉपी कर लेता हूँ पूरी की पूरी, और इसके बाद मैं यहाँ पे फिर से इसको पेस्ट कर दूंगा। और इसके बाद जो ओ एल है ऑर्डर लिस्ट के लिए वहाँ पे मैं यू एल कर दूंगा, अनऑर्डर लिस्ट के लिए यू एल। और यहाँ पे क्लोजिंग टैग पे भी यू एल करना पड़ेगा। और इसके बाद मैं अगर ब्राउज़र पे इसको रिफ्रेश करता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कोई भी ऑर्डर नहीं है, जैसे मैंने लिखा था वही आ गया, सिर्फ पहले एक डॉट की तरह हुआ है। तो आप समझ गए होंगे कि ऑर्डर लिस्ट और अनऑर्डर लिस्ट में आपका डिफरेंस क्या है। आप अपने हिसाब से इसको यूज़ कर सकते हैं, आपके ज़रूरत के हिसाब से, आपके काम के हिसाब से आप इसको अपनी तरह से यूज कर सकते हैं। इसके बाद हमारे यहाँ HTML में और भी टैग्स होता है, जैसे Div Tag होता है। Div tag stands for division. Div tag हम यूज़ करते हैं कोई भी एक पेज को सेपरेट पार्ट्स में डिवीज़न करने के लिए। तो मैं यहाँ पे Div Tag का यूज करूँगा और यहाँ पे मैं सिंपली आपको एक एग्जांपल दूंगा। मैं यहाँ पे दो Div Tag क्रिएट करूंगा और एक में लिखूंगा हाय I am Saurabh, दूसरे में लिखूंगा सौरभ इज योर फ्रेंड. और इसके बाद मैं आपको ब्राउज़र पे यहाँ पे दिखाता हूँ। आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं hi I am Saurabh and Saurabh is your friend, दोनों अलग अलग डिवीजन क्रिएट हुआ क्योंकि नीचे है। अब यहाँ पे ज़्यादा समझ में नहीं आ रहा है।
मैं एक काम करता हूँ, मैं जस्ट थोड़ा सा स्टाइल शीट यहाँ पे ऐड करूँगा। आपको बस ये समझने की ज़रूरत नहीं है मैं क्या कर रहा हूँ। मैं आप लोगों को समझाने के लिए कैसे डिव क्रिएट होता है, कैसे, बस ये समझाने के लिए मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ। अब ये स्टाइल शीट कैसे हो रहा है आपको ये समझने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है अभी के लिए। अगर आप ये सीखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, मैं आप लोगों के लिए एक बनाऊंगा
ट्यूटोरियल अलग से।
अभी के लिए मैं बस आप लोगों को इतना बता सकता हूँ कि जो हमारा डिवीज़न है, मैं बस जो डिवीज़न है वो दिखाना चाहता हूँ और इसके लिए जो डिवीज़न का जो बॉर्डर होगा उस पर मैं रेड कलर ऐड कर रहा हूँ, बस समझाने के लिए आप लोगों को। तो अब ब्राउज़र पे चलते हैं और यहाँ पे मैं रिफ्रेश करूँगा और आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं जो हमारा डिव है, जो पार्टीशन है पेज का, वो हमारा कितनी अच्छी तरह से आ गया है। जो दो अलग-अलग हमने डिव लिया था, hi I am Saurabh and Saurabh is your friend, वो दोनों अलग-अलग पार्टीशन होके आ गया। सो, इसके बाद आप HTML में टेबल भी क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अलग एक फाइल बना लेता हूँ और इसका नाम दूंगा demo two dot H T M L और इसको एंटर करते ही यहाँ पे मेरा एडिटर आ गया। और इसके बाद जो हमारा HTML का बेसिक जो स्ट्रक्चर है वो मैं लिख लेता हूँ यहाँ पर। सो here we go. तो टेबल क्रिएट करने के लिए पहले हमें टेबल टैग का यूज करना पड़ता है, तो टेबल टैग, और इसके बाद हमें टेबल हेड की ज़रूरत पड़ती है। तो टेबल हेड के लिए टी हेड, टी हेड के अंदर आपका सारा जो टेबल हेडर होगा वो कंटेन करेगा टी हेड, और इसके अंदर, और इसके बाद टी एच मतलब टेबल हेड, इसके बाद आप जितने भी टेबल हेड देना चाहते हैं वो देना पड़ेगा टी हेड के अंदर। सो टी एच टैग के अंदर नेम, डिपार्टमेंट, और यहाँ पर मैं एक और करता हूँ लाइक एड्रेस कर देता हूँ। So here is our table headers. तो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ ब्राउज़र पे, मैं आपको यहाँ पर मैं सेव कर लेता हूँ और demo two dot H T M L खोलूँगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं नेम, डिपार्टमेंट, एड्रेस तीनों जो हमारा टेबल हेडर्स है वो क्रिएट हो गया। हालांकि ज़्यादा अच्छी तरह समझ में नहीं आया, लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हैं ये बोल्ड है और तीनों जो एट्रीब्यूटर, आप इसको कलम भी कह सकते हैं, ये कलम की तरह ही है, तो ये क्रिएट हो गया। सो नाउ आप जितने भी वैल्यू देना चाहते हैं उसको आपको टेबल रो के अंदर देना पड़ेगा। तो टेबल रो क्रिएट करने के लिए टी आर टैग लगाना पड़ेगा और टेबल रो के अंदर आप जितने भी वैल्यू देना चाहते हैं वो है table data. So table data के लिए टी डी टैग यूज करना पड़ेगा और इसमें आपको वैल्यू देना है। सो पहले मैं एक वैल्यू देता हूँ सौरभ, और मतलब नेम होगा सौरभ, और इसके बाद डिपार्टमेंट होगा और उसके बाद एड्रेस होगा। आपको यहाँ तीन ही टेबल डेटा ऐड करना है। और यहाँ पर मैं एड्रेस पे देता हूँ लाइक दिल्ली, और अब यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ मेरा एक डेटा इंसर्ट हो गया टेबल के अंदर।
इसी तरह आप टेबल में जितना भी वैल्यू इंसर्ट करना चाहें उतना ही टेबल रो और उसके अंदर टेबल डेटा में उतना ही वैल्यू आपको देना पड़ेगा।
तो मैं यहाँ पे तीन टेबल रो यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ और इसके अंदर मैं जो वैल्यू है टेबल डेटा के अंदर वो चेंज कर देता हूँ।
और यहाँ पर मैंने तीनों रो में वैल्यू इंसर्ट कर लिया है। अब मैं ब्राउज़र पे आपको दिखाता हूँ। अब यहाँ पर देख सकते हैं जो नेम, डिपार्टमेंट, एड्रेस है, तीनों के नीचे जो वैल्यू है हमने इंसर्ट किया था वो आ गया है यहाँ पर। यहाँ पे ज़्यादा अच्छा नहीं दिख रहा, आपको ज़्यादा समझ नहीं आ रहा लाइक ये क्या टेबल है। मैं यहाँ पर भी थोड़ा सा सी एस एस ऐड कर लूँगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, लेकिन उससे पहले मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ यहाँ पर क्या हुआ। यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले हमने टेबल क्रिएट करने के लिए हमें टेबल टैग का यूज किया और उसके बाद हमने जो नेम, डिपार्टमेंट, एड्रेस तीनों हमने जो टेबल हेड किया था उसको टेबल Head Tag के अंदर रखा और टी एच के अंदर रखा और इसके बाद जो भी हमने वैल्यू इंसर्ट करना चाहा उसको टेबल रो मतलब टी आर टैग के अंदर रखा और जो वैल्यू हमने दिया उसको टेबल डेटा मतलब टी आर के अंदर टी डी होगा और उस सबसे पहले टेबल होगा, उसके अंदर पहले टेबल Head Tag होगा और उसके बाद आप जो वैल्यू इंसर्ट करना चाहे टेबल रो के अंदर टेबल डेटा। तो उम्मीद करता हूँ आप टेबल कैसे क्रिएट करना है HTML में, उसका स्ट्रक्चर कैसे बनाना है, आप ये समझ गए होंगे। मैं यहाँ पर भी जस्ट थोड़ा सा सी एस एस डाल देता हूँ, यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ और आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पर और आपको दिखाऊंगा कि टेबल कैसे होता है, कितना अच्छा होता है। और सी एस एस लगाने के बाद आपको समझ में आएगा कि HTML में जो टेबल का स्ट्रक्चर है वो कैसा होता है, कितना अच्छा दिखता है। जो स्टाइल शीट मैं अभी लगा रहा हूँ आपको उसमें ज़रा सा भी ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, अब बस आउटपुट पे ध्यान दे। और आप यहाँ पे देख सकते हैं ब्राउज़र पे अगर मैंने रिफ्रेश किया तो कितनी अच्छी तरह से जो हमारा टेबल है वो क्रिएट होके आ गया है। यहाँ पर हर एक टेबल रो, टेबल डेटा समझ आ रहा है और ऊपर जो टेबल हेडर्स है वो भी अलग तरह से आ रहा है, टेबल डेटा हर एक अलग तरह से आ रहा है। तो ये एक टेबल का स्ट्रक्चर होता है HTML में। Now you can also create forms using HTML. So form बनाने के लिए मैं पहले एक और यहाँ पे न्यू फाइल क्रिएट कर लूँगा और यहाँ पे मैं इसका नाम registration dot H T M L दूंगा और इसको ओपन कर लूँगा। और ओपन करते ही हमारा लेफ्ट साइड में एडिटर ओपन हो जाएगा और हम यहाँ पे पहले की तरह एक और जो HTML का स्ट्रक्चर है वो क्रिएट कर लेते हैं। इसके टाइटल में मैं दूंगा नाम Registration Form. टाइटल के बाद मैं यहाँ पे नीचे बॉडी पे आ जाऊंगा और यहाँ पे मैं बॉडी और जो फॉर्म होगा वो उसका बैकग्राउंड कलर दूंगा, तो इसलिए B G colour is equal to blue करता हूँ। इसके बाद इसको मैं जैसे ही क्लोज करूंगा तो ऑटोमेटिकली बॉडी टैग भी क्लोज हो जाएगा। इसके बाद मैं यहाँ पे एक बी आर टैग भी ऐड कर लेता हूँ। इसके बाद सबसे पहले तो Form क्रिएट करने के लिए पहले जो हमें ज़रूरी होता है वो है Form टैग का। तो मैं यहाँ पे Form टैग लिख लेता हूँ और जो कुछ भी हमें Form का लिखना है वो इसके अंदर ही लिखना है। दोस्तों मैं आप लोगों को Registration Form इसलिए दिखा रहा हूँ कि क्योंकि मैं इसमें ऐसी ऐसी वैरायटी क्रिएट करूँगा, इसमें से आपको HTML का जो बाकी सारा टैग है या बाकी सारा ऑप्शंस है कैसे क्रिएट करना है, कौन सा कहाँ यूज होता है, वो सब कुछ मैं आप सबको Registration Form के अंदर दिखा सकूँ, तो इसलिए मैंने रजिस्ट्रेशन ऑप्शन ही चूज़ किया।
और इसके अंदर मैं आपको सब कुछ सिखा दूंगा और आपको जो कुछ भी सारा HTML में लगेगा किसी भी जगह काम करने के लिए, अब यहाँ से सब कुछ सीख जाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं Registration Form क्रिएट करने के लिए। और एक बात दोस्तों, Form के अंदर दो Attributes होता है, एक है एक्शन, दूसरा है मेथड। एक्शन मतलब अगर आप सबमिट करते हैं Form तो वहाँ पे स्क्रिप्ट पे कुछ एक्शन ले, एक्शन हो, सबमिट रिसीव करे। पर मैं यहाँ पे एक सिंपल Form दिखा रहा हूँ तो वो एक अलग चीज़ है। मैं यहाँ पे इसलिए सिर्फ Form यूज़ कर रहा हूँ, एक्शन और मेथड नहीं यूज़ कर रहा हूँ। एक Registration Form में पहले हमारा फर्स्ट नेम और लास्ट नेम होता है, तो फर्स्ट नेम लिखने के लिए पहले हमें एक लेवल लेना पड़ता है, उसके अंदर फर्स्ट नेम लिखना पड़ता है। तो लेवल और उसके अंदर मैं लिखता हूँ फर्स्ट नेम। इसके बाद इनपुट लेना पड़ता है, अगर जहाँ पे आप सबमिट कर सके, आप लिख सके आपका नेम, तो इसलिए इनपुट और टाइप। टाइप मतलब आप क्या देना चाहते हैं, क्या लिखना चाहते हैं। तो नेम जो होगा वो टेक्स्ट होगा, इसलिए input type is equal to text. और नेम देना पड़ता है, नेम is equal to आप कुछ भी दे, यहाँ पे मैं नेम is equal to सिर्फ वही दे रहा हूँ, फर्स्ट नेम दे रहा हूँ। इसके बाद you can also add place holder. Place holder मतलब आपको इंस्ट्रक्शन देगा कि वहाँ पे क्या करना है, आपको उसको प्लेस होल्डर के अंदर देना है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि इंटर फर्स्ट नेम और इसको क्लोज कर देता हूँ। तो एक बार चल के देख लेते हैं हमारा जो आउटपुट है Registration Form का वो कैसा है। यहाँ पर मैं Registration Form को ओपन करूँगा और आप यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट नेम, और यहाँ पे ज़्यादा डीप ब्लू हो गया इसलिए ज़्यादा समझ में नहीं आ रहा। मैं इसको क्या करता हूँ, लाइट स्काई ब्लू कर देता हूँ जो बैकग्राउंड कलर है। आप देख सकते हैं क्लियरली आया है। तो फर्स्ट नेम आ गया और इंटर फर्स्ट नेम जो प्लेस होल्डर इंस्ट्रक्शन है वो आ गया, और इनपुट टेक्स्ट जो है हमने दिया था इनपुट, वो हमारा इनपुट आ गया एक बॉक्स। तो इसी तरह फर्स्ट नेम की तरह ही हमें मिडिल नेम और लास्ट नेम भी चाहिए होता है, तो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और, और दो बार मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ नीचे। और जो फर्स्ट नेम है इसकी जगह मैं मिडिल नेम कर देता हूँ और नेम में भी मिडिल नेम कर दूंगा और प्लेस होल्डर में भी एंटर मिडिल नेम कर देता हूँ। इसके बाद आखिरी फर्स्ट नेम को भी मैं लास्ट नेम कर देता हूँ और उसकी नेम में लास्ट नेम कर देता हूँ। आप नेम में कुछ भी दे सकते हैं, यहाँ पर आपकी ज़रूरत नहीं है कि फर्स्ट नेम, मिडिल नेम या लास्ट नेम दे। और प्लेस होल्डर में इसको मैं लास्ट नेम कर देता हूँ। तो आप फिर से ब्राउज़र पे जाके एक बार चेक कर लेते हैं और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हमें एक नेक्स्ट लाइन की ज़रूरत पड़ती है, ब्रेक लाइन की। तो यहाँ पे मैं तीनों के बाद एक बी आर टैग ऐड कर देता हूँ। तो अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमें सही तरीके से आ गया है फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम। यहाँ पर Registration Form में जितनी भी वैरायटी होती है, HTML में जितने भी इनपुट और टैग चाहिए होता है, मैं आपको सब कुछ दिखाऊंगा। इसलिए मैं नेक्स्ट एक और लेवल लूँगा, लाइक, अ, यहाँ पे मैं लूँगा कोर्स।
और कोर्स के लिए मैं यहाँ पे सिलेक्ट टैग का यूज करूँगा। सिलेक्ट से क्या होता है, आप किसी भी ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। आपके पास बहुत सारा ऑप्शन रहेगा, आप किसी भी एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं और उसके अंदर ऑप्शन देना पड़ता है, इसलिए ऑप्शन टैग का भी यूज करना पड़ेगा। तो ऑप्शन उसके अंदर वैल्यू देना पड़ेगा, आप कुछ भी दे सकते हैं वैल्यू में, लाइक मैं यहाँ पे देता हूँ एम सी ए, और इसके बाद जिसको चूज़ करना पड़ेगा आपको उसका नाम लिखना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ एम सी ए। तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे चार पांच इसको पेस्ट कर दूंगा और जो वैल्यू और जो नेम है उसको मैं हर एक को चेंज कर दूंगा। तो पहले मैं यहाँ पे बी सी ए कर देता हूँ और यहाँ पे जो सिलेक्ट करूँगा वो भी मैं बी सी ए कर देता हूँ। यहाँ पर मैं वैल्यू में करता हूँ लाइक सी एस सी और ऑप्शन में भी सी एस सी करता हूँ, ऑप्शन का वैल्यू देता हूँ लाइक बी टेक और यहाँ पर भी मैं नेम लिखता हूँ बी टेक और ऑप्शन के वैल्यू मैं यहाँ पे अंत में एक और ऐड करता हूँ लाइक एम बी ए और यहाँ पर भी मैं एम बी ए कर देता हूँ। और अब जाके देखते हैं क्या होता है। और अब मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ और आप यहाँ पे कोर्स ऑप्शन पे देख सकते हैं हमारे यहाँ बहुत सारा कोर्स का ऑप्शन है, हम किसी भी एक को चूज़ कर सकते हैं। तो अब आप समझ गए होंगे कि सिलेक्ट और ऑप्शन टैग का किस लिए यूज किया जाता है और आप इसको कैसे यूज करेंगे ये तो आप समझ गए होंगे। तो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मैं यहाँ पर एक और लेवल लूँगा और इस बार लूँगा जेंडर के लिए। तो मैं लेवल के अंदर जेंडर लिख देता हूँ और जेंडर का जो इनपुट टाइप होगा, अब इसको ऐसे सिलेक्ट ऑप्शन भी कर सकते हैं, नहीं तो जेंडर का जो इनपुट टाइप होता है वो रेडियो होता है। मैं सब कुछ आपको दिखाऊंगा इसलिए मैं इस अलग-अलग ले रहा हूँ। तो रेडियो ले लेता हूँ इनपुट टाइप और इसका जो नेम देता हूँ, एक होगा मेल होगा। इसके बाद फिर से आपको यहाँ पर वैल्यू देना है जिस चीज़ के लिए आप रेडियो बटन क्रिएट कर रहे हैं, तो मेल। और इसके बाद मैं एक बी आर टैग ऐड कर देता हूँ और इसको कॉपी कर लेता हूँ और दो पेस्ट कर देता हूँ। नेक्स्ट मेल के बाद फीमेल होता है, तो मैं यहाँ पर मेल की जगह फीमेल लिखूँगा और यहाँ पर वैल्यू भी फीमेल करूँगा और नेक्स्ट अदर करूँगा और यहाँ पर भी आदर्श कर दूँगा। तो आप ब्राउज़र पे जाके देखते हैं, तो यहाँ पर मैं ब्राउज़र पे रिफ्रेश करता हूँ। अब यहाँ पे जेंडर पे देख सकते हैं कि मेल फीमेल और जो अदर्स है, यहाँ पर मेरा तीनों सिलेक्ट ऑप्शन की तरह आ रहा है, तो इसको मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ। लेकिन यहाँ पे जो एक दिक्कत आ रही है कि हम एक ही साथ तीनों को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं आपको एक क्लू देता हूँ, आपको यहाँ रेडियो नहीं रेडियो बटन लिस्ट लेना होगा। तो मैं चाहता हूँ कि आप अगर इस कोर्स को कर रहे हैं, इस ट्यूटोरियल को अगर लगन से सीखने के लिए देख रहे हैं, तो मैं चाहता हूँ आप ये खुद ट्राई करें, रेडियो बटन लिस्ट ले और हमें बताएं कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। और इनपुट टाइप रेडियो जो है वो कैसे काम करता है ये आप समझ गए होंगे, उम्मीद करता हूँ। इसके बाद हम यहाँ पे एड्रेस ऐड करेंगे, तो एक और लेवल लूँगा और इसके अंदर मैं लिखूंगा एड्रेस। अब एड्रेस के लिए नेक्स्ट मैं टेक्स्ट एरिया टैग का यूज करना चाहूँगा। आप चाहे तो पहले जो फर्स्ट नेम लास्ट नेम था उसकी तरह ही इनपुट टाइप टेक्स्ट भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे टेक्स्ट एरिया टैग का यूज करूंगा और यहाँ पे कोल्स और रोज दूंगा, कोल्स पर कॉलम्स और रोज पर रोज। कॉलम्स का वैल्यू 80 दूंगा और रोज का वैल्यू 5 दूंगा। इसके बाद वैल्यू दूंगा एड्रेस का, यहाँ पर एड्रेस लिखूंगा मैं ताकि ये एड्रेस ले, और इस टैग को क्लोज कर दूंगा। यहाँ पे मैं दो बी आर टैग ऐड कर लेता हूँ ज़्यादा स्पेस के लिए। और यहाँ पे आप ब्राउज़र पे देख सकते हैं हमारा जो एड्रेस है उसके लिए फील्ड क्रिएट हो गया है। हालांकि इसका जो कॉलम्स है और रोज है वो दिख नहीं रहे हैं, लेकिन वो है।
नेक्स्ट मैं यहाँ पर एक और लेवल ऐड करूँगा मोबाइल नंबर के लिए, तो मैं यहाँ पे लेवल लूँगा और इसको अंदर लिखूँगा मोबाइल, और इसके लिए मैं इनपुट लूँगा, इनपुट और इनपुट टाइप दूंगा टेक्स्ट। इसके बाद मैं नेम दूंगा, नेम में दूंगा लाइक फ़ोन। ज़रूरी नहीं है कि आप सेम ही नेम दे, आप कुछ भी नेम दे सकते हैं। और साइज़ दूंगा मोबाइल नंबर के लिए जनरली 10 होता है तो 10। और इसके बाद मैं दो बी आर टैग ऐड कर लूँगा। अब ब्राउज़र पे इसको आपको मैं दिखाता हूँ, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मोबाइल के लिए हमारा फील्ड क्रिएट हो गया। यहाँ पे एड्रेस जो है वो नीचे आ रहा है, देखने में बुरा लग रहा है। मैं यहाँ पे एक काम करता हूँ, एड्रेस के बाद एक बी आर टैग ऐड कर लेता हूँ। तो अब आप देख सकते हैं जो हमारा एड्रेस है वो ठीक से आ गया। मोबाइल के बाद मैं ईमेल लेना चाहूँगा, तो ईमेल के लिए एक लेवल लेता हूँ और उसके अंदर मैं लिखता हूँ ईमेल, और इसके लिए इनपुट लेता हूँ, इनपुट और टाइप में देता हूँ ईमेल, ताकि हम जब भी ईमेल में वैल्यू दे वो ईमेल ही ले, सिर्फ कुछ भी और ना ले। और यहाँ पे ईमेल के लिए आईडी देना भी ज़रूरी होता है, तो ईमेल के लिए आईडी देता हूँ और उसमें वैल्यू देता हूँ ईमेल, और नेम दूंगा ईमेल और दो बी आर टैग ऐड कर लूँगा। इसके बाद पासवर्ड दूंगा मैं एक और, तो लेवल लेता हूँ और उसके अंदर लिखता हूँ पासवर्ड। पासवर्ड के लिए इनपुट टाइप लूँगा, input type is equal to दूंगा पासवर्ड, ताकि पासवर्ड का वैल्यू सिर्फ पासवर्ड ही ले। और आईडी में भी पासवर्ड दूंगा और नेम में मैं यहाँ पे लिखता हूँ पास, और बी आर टैग लगा लूँगा दो। इसके बाद कॉन्फर्म पासवर्ड होता है, कॉन्फर्म पासवर्ड के लिए मैं एक और लेवल लूँगा और उसके अंदर लिखूँगा कॉन्फर्म पासवर्ड। उसके लिए भी सेम होगा, इनपुट टाइप पासवर्ड होगा, क्योंकि हमें कॉन्फर्म पासवर्ड में भी पासवर्ड ही डालना पड़ता है। तो इनपुट टाइप पासवर्ड और आईडी मैं देता हूँ यहाँ पर रीपास, और नेम में भी देता हूँ रीपास। रीपास मैं ऐसे दे रहा हूँ री, री एंटर पासवर्ड के लिए। तो ये रहा हमारा Registration Form. और Registration Form के अंत में जो होता है वो है सबमिट बटन। आप जो भी वैल्यू वहाँ पे सबमिट करेंगे उसको आपको सबमिट करना पड़ेगा, वहाँ उसके लिए एक आपको बटन चाहिए। तो यहाँ पे मैं input type is equal to button देता हूँ एक और मैं इनपुट लूँगा इसके लिए और यहाँ पे value is equal to submit दूंगा। और आप चलते हैं ब्राउज़र की तरफ, यहाँ पे देखते हैं। लेकिन उससे भी पहले मैं एक और चीज़ जो करना चाहूँगा वो है चेक बॉक्स। चेक बॉक्स क्या करता है, अगर आप बहुत सारी जगह पर देखेंगे कि कोई भी Form सबमिट करने से पहले उसका टर्म्स एंड कंडीशन को चेक करना पड़ता है कि हाँ आप एग्री है उसके टर्म एंड कंडीशन से, वो मैं यहाँ पर क्रिएट करूँगा। तो यहाँ पर input type is equal to check box लूँगा और नेम में दूंगा एग्री और यहाँ पर मैं वैल्यू की जगह दूंगा I agree to the conditions और यहाँ पे दो बी आर टैग भी ऐड कर लूँगा ताकि हमारा Registration Form अच्छा दिखे। तो फाइनली आप यहाँ पर ब्राउज़र पे देख सकते हैं कि एक Registration Form बिल्कुल तैयार होके आ गया है हमारे सामने, जो कि ज़्यादा डिज़ाइनिंग तो नहीं है क्योंकि डिज़ाइन करने के लिए आपको सी एस एस का यूज करना पड़ता है और यहाँ पर आप डीप क्लास भी लगा सकते थे, मैंने वो सब नहीं किया, मैंने आपको जस्ट ऑप्शंस दिखाए क्योंकि कौन-कौन से टैग यूज करना चाहता है और कहाँ-कहाँ यूज किया जाता है, ये सब मैं दिखाना चाहता था। तो मैं यहाँ पे कुछ वैल्यू दे के सबमिट कर देता हूँ यहाँ पर। तो मैं अगर यहाँ पर सबमिट बटन पे क्लिक करूँ तो ये सिर्फ यही पेज पर रह जाएगा क्योंकि हमने Form का एक्शन और जो मेथड है उसको हमने नहीं दिया ताकि हमारा अलग एक पेज में जाए और वहाँ पे वैल्यू रिसीव हो। मैंने वो सब नहीं किया। अगर वो सब करना चाहते हैं आपको PHP या कोई भी लैंग्वेज सीखने की ज़रूरत है, अगर आप सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल में PHP का कोर्स अवेलेबल है, आप वहाँ से जाके भी देख सकते हैं। और मैं एक और बार कहता हूँ, अगर आप सी एस एस सीखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर उतनी कमेंट आई तो मैं आप लोगों के लिए C S S H T M L की तरह सी एस एस का कोर्स भी ऐसे ही एक मैं ज़रूर बनाऊंगा। और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे या अच्छा लगे आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए और हमारे चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।